हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं Harish Sahu, Abhipsa education for excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो बच्चों, आज जो है हम बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ पढ़ने वाले हैं और बहुत ही बढ़िया और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आने वाले क्वेश्चंस जितने हैं और उसके बेसिक क्या है उसको जानने वाले हैं। तो आज हम टेंथ science के जो है कौन से चैप्टर पढ़ने वाले हैं बच्चों, हम पढ़ने वाले हैं आज यूनिट थ्री इकाई थ्री का चैप्टर नंबर सिक्सटीन, जिसमें हमें जानना है एक अंक के जितने भी प्रश्न हैं उसके बारे में, और साथ ही साथ इस लेक्चर में हम देखेंगे बेसिक्स क्या क्या है जो आ सकती है इस चैप्टर में, जो आ सकती है आपके दो नंबर तीन नंबर के जितने भी क्वेश्चन आ सकते हैं। मुझे लगता है कि आप जो है इससे पहले जितने लेक्चर वो देख के आए हैं ना, तो आपको पूरा पता है कि कैसे हम सीक्वेंस से चलते हैं। पहला हमारा शुरुआत होती है एक अंक के प्रश्न से, तो आज उसी कड़ी में हम शुरुआत करेंगे जो आपका चैप्टर नंबर सिक्सटीन है हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न के बारे में। तो हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न के बारे में हमें चालू करना है डिस्कशन, लेकिन एक चीज माइंड में आ, आ ही जाना चाहिए आपका, क्या कि सर हम शुरुआत तो किए हैं एक नंबर क्वेश्चन से और अंत करेंगे कहाँ, दो नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन, जो बड़ा बड़ा क्वेश्चन है उसमें, ठीक है सर। लेकिन कुछ बेसिक चीज है क्या इसको जो बताना है, तो भाई ये चैप्टर जो हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न लगता है एकदम आसान है, है ना, देखने से लगता है आसान है, लेकिन जब पढ़ने जाओगे तो क्वेश्चन बहुत बढ़ जाता है। इसमें कैसे बढ़ता है, वो बोलता है व्युत्पन्न जो दिख रहा है बच्चों, इसे क्या बोलते हैं, डेरिवेटिव बोलते हैं। ये जो डेरिवेटिव वर्ड है वो बहुत ही कहा जाए छोटा जरूर वर्ड है, लेकिन ये बहुत एक्सपांड है, बहुत बड़ा चीज है ये। कैसे वो ला देता है आपका हाइड्रोकार्बन जो है। अब पहले तो ये पता ही होना चाहिए कि हाइड्रोकार्बन क्या है। हाइड्रोकार्बन जहां कार्बन और हाइड्रोजन का जो बॉन्ड बनता है, बंध बनता है, उसका स्टडी किया जाता है, वो होता है हाइड्रोकार्बन। क्लियर हुआ बात। अब हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न, भाई अब व्युत्पन्न डेरिवेटिव्स की बात क्यों आई? कक्षा नौवीं में आप क्या पढ़ के आए हो, हाइड्रोकार्बन के बारे में जान के आए हो, क्या होती है संतृप्त हाइड्रोकार्बन, क्या होती है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होती है, ये सब पढ़ लिए हो, जिसका मैं पूरा एनालिसिस और पूरा डिटेल्स में करा दिया था आपके, मैं आपको ऐप में करा दिया हूँ, लेकिन हम अभी यूट्यूब में इसको आपको पूरा डिस्कशन कराएंगे, आपके मार्क्स के लिए, पीवाईक्यू के लिए इस पर डिस्कशन करेंगे, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा बेसिक बता देना चाहूँगा कि हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न क्या होती है, है ना। तो मैं बात कर रहा था हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न Derivatives. Derivatives बोलते ही हम मुझे पता चल गया कि कुछ ना कुछ पीछे में आता होगा सर, व्युत्पन्न नहीं है। अगर नहीं पता है आपको तो ये जान लीजिए, व्युत्पन्न डेरिवेटिव बोलते हैं मतलब क्या है, हाइड्रोकार्बन की कुछ और वैरायटी बढ़ेगा सर, और वो वैरायटी बढ़ता है उसको क्या बोलते हैं भाई, उसको बोलते हैं क्रियात्मक समूह। इस क्रियात्मक समूह के बारे में हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। अब ये होती क्या है सर, इसका क्यों काम है हमारा, तो ये जो क्रियात्मक समूह है वो जो है एल्कोहल, कीटोन, एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक एसिड, हैलाइड, ये जो मैं अभी चार से पांच वर्ड बोला हूं ये सब आता है क्रियात्मक समूह के अंतर्गत। अब इसी क्रियात्मक समूह के अंतर्गत से आपका जो चैप्टर बना हुआ है उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक नंबर के, दो नंबर के जितने भी क्वेश्चन आने वाले हैं, जो चार नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं वो इसी से आने वाले बच्चों, ठीक है। तो बात करते हैं, चलो थोड़ा बेसिक जानकारी ले लेते हैं क्रियात्मक समूह क्या होती है। क्रियात्मक समूह में बात कर ही दिया कि क्या क्या होती है। अब उसके थोड़ा बहुत नामकरण ले लेते हैं। अच्छा, संतृप्त और असंतृप्त के बारे में बोला। संतृप्त हाइड्रोकार्बन पता ही है, जो एकल बंध से बंधा रहता है और कार्बन की चारों संयोजकता। अब ये कार्बन की चारों संयोजकता क्या बोल रहे हो सर, आपको समझ में नहीं आ रहा होगा भाई। ये बोल रहा था मैं, क्या ये सर समझे क्या? कार्बन के चारों जो बॉन्ड है, है ना, वो देखो सिंगल सिंगल दिखाई दे रहा है, एकल बंध से जुड़ा हुआ है। एकल मतलब सिंगल बॉन्ड। अब कार्बन जो है एकल बंध से जुड़ा हुआ है चारों हाइड्रोजन से, मतलब यहाँ पर कितना बंध दिख रहा है जी, हमें बंध दिख रहा है बच्चों, जो बंध है, बॉन्ड, बॉन्ड इसे बॉन्ड बोलते हैं english में। कई बच्चों का डिमांड आ रहा है कि english में पढ़ाई करके, भाई आएंगे उसमें भी, हम अभी शुरुआत किए हैं आपके हिंदी के लिए। अब मैं बात कर रहा था सिंगल बॉन्ड का ना। अब सिंगल बॉन्ड है, चार जो है कार्बन, कार्बन को कितनी आवश्यकता होती है भाई इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कंप्लीट करने के लिए, अष्टक पूर्ण करने के लिए? चलो कार्बन दो और चार होती है, क्या इलेक्ट्रॉनिक विन्यास चाहिए कितना, चार, क्या कर देगा, जुड़ जाएगा चार हाइड्रोजन, मतलब सिंगल सिंगल बॉन्ड बना लिया। लेकिन अगर ये सिंगल सिंगल बॉन्ड नहीं बनाया, कभी डबल बना दिया, मतलब क्या, इस कार्बन को चाहिए कितना, चलो ऐसे मैं बोल दूं, अगर इस कार्बन के साथ आ, चलो एक और कार्बन है ऐसा, ठीक है, डबल बॉन्ड हुआ, ये दो आपस में डबल बॉन्ड बना लिया, इसको कितना चाहिए, एक इधर हाइड्रोजन मिल गया, एक इधर हाइड्रोजन, चार हो गए कंप्लीट। इसको एक इधर मिल गया, एक इधर, मतलब क्या इसके संयोजकता कितनी है, देखो चार थी, दो बॉन्ड से जुड़ गया कार्बन के साथ, ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन कंप्लीट कर दिया है, चार इधर चार इधर से बाहर से, है ना। मतलब क्या, ये जो डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है कार्बन कार्बन आपस में, मतलब क्या, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जो आपस में दो, दो या त्रिबंध, डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ा रहता है, उसे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। समझ में आया? अब बोलोगे कि सर ये तो नौवीं पढ़ के आया है। भाई नौवीं का ही मैं कॉन्सेप्ट लेके आया हूँ, वही जो चल रहा था। अब इसको क्या करना है, ये सब तो रहेगा ही रहेगा, उसमें हमें कुछ जोड़ देना है क्या, क्रियात्मक समूह। जैसे कि मैं बात कर रहा था, क्या मैं बात कर रहा था, आगे बढ़ूंगा समझ में आएगा आपको। अब मैं बात कर रहा था क्या, मैं बात कर रहा था एल्डिहाइड और कीटोन के बारे में। अभी एल्डिहाइड और कीटोन तो क्या है सर, फंक्शनल ग्रुप है, क्रियात्मक समूह है। ये कहाँ लगता है, कैसे दिखता होगा, चलो चर्चा करते हैं भाई। अब एल्डिहाइड बोल रहा है, एल्डिहाइड कैसा रहता है जी, कैसे फंक्शनल ग्रुप काम करता है, कार्बन बॉन्ड डबल, देखो कार्बन फिर डबल बॉन्ड ओ फिर एच, ये जिस रूप में रहेगा, जिस समूह में मिले दिखाई दे, तो ऐसा कोई दिखाई दे तो आप तुरंत सूचित कर देना क्या कि ये जो है एल्डिहाइड है। बात खत्म। अब कीटोन्स की ओर चलते हैं। कीटोन्स क्या होता है सर, ये, ठीक है, या फिर ऐसा भी बोल दो या फिर एच एच को हटा दो, एच के लिखने की जरूरत नहीं है, ये ऐसा। अब ये क्या बताता है, सिंगल सिंगल बॉन्ड जो रुका हुआ है कि ये किसी और से जुड़ेगा, ये किसी और का है फिलहाल, है ना, ये किसी और से जुड़ जाता है। अब देखो इसमें ये हाइड्रोजन है, अगर हाइड्रोजन की जगह मैं इसको छोड़ दे रहा हूँ, सॉरी ये तो, अरे भाई ये तो एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड को सी एच ओ भी बोला जाता है, सी एच ओ बोला जाता है, ऐसे व्यक्त किया जाता है, और इसको सी ओ से व्यक्त किया जाता है, ठीक है। तो चलो बात करते हैं, देखो यहाँ समझ में आ रहा है, ये देखो असंतृप्त है भाई, ये असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, और संतृप्त रहता तो क्या बोलते हैं, सब सिंगल बॉन्ड से जुड़ा रहता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, संतृप्त असंतृप्त कॉन्सेप्ट को मारो गोली। अब चलते हैं नया नया चीज आ रहा है उस पर चलते हैं सर, क्योंकि आप तो नौवीं का पढ़ा रहे थे, अब हमें तो दसवीं की बात करना है जो कि आपके एग्जाम में आने वाला है। तो देखते हैं अभी एल्डिहाइड। अब एल्डिहाइड क्या होता है सर, ये जो है ऐसा होता है, देख लेते हैं, आईयूपीएसी नाम बोलते हैं जिसे, कैसे, मेथेनल, एथेनल, प्रोपेनल, ब्यूटेनल। अब बोलेंगे सर ये क्या नल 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 बोल रहे हो, भाई ये आईयूपीएसी जो नामकरण है ना आपका, वो क्या बोलता है, कैसे किसी कंपाउंड को नाम से व्यक्त करना है। अब एल्डिहाइड के कंपाउंड है, जैसे कि मैं अगर बात करूं, अब ये मेथेनल है, अब मेथेनल को कैसे व्यक्त किया जाता है भाई, अब इतना तो पढ़ के आए होंगे आप कैसे नामकरण किया जाता है। एक कार्बन रहे तो क्या बोला जाता है, मेथ बोला जाता है, दो कार्बन रहे तो एथ बोला जाता है, ये तो पता है ना भाई, पता है। अगर नहीं पता है तो मैं बता देता हूं थोड़ा सा कि अगर कार्बन जो है एक हो तो उसको कैसे व्यक्त किया जाता है, एथ से, सॉरी मेथ से जी, मेथ से व्यक्त किया जाता है। कार्बन जो है दो है उसे किससे व्यक्त किया जाता है बच्चों, एथ से। अब सर एथ मेथ क्या है, अब भाई इसके बाद जो आने वाला है, जो अब तो जो प्रत्यय है जो पीछे में आने वाला है वो क्या रहेगा, वो आपके क्रियात्मक समूह का जो आपका जो क्रियात्मक समूह ले रहे हो उसका नामकरण से आएगा। जैसे ये एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड में ए एल लगता है, ए एल लगता है या फिर अल लगता है, ठीक है, ये बोल सकता हूं मैं। और कीटोन में क्या लगता है, थोड़ी देर बाद मैं आऊंगा उसमें। अब इसमें अल लगता है तो ये मेथ है, तो क्या होगा भाई, देखो मेथेन, कार्बन एक मतलब मेथेन बोलते हैं, मेथेन अल लगेगा मतलब मेथेनल। फिर एथेन, एथेनल। बात समझ में आई, मतलब इसमें कार्बन कितना है दूसरे वाले में, कार्बन दो है मतलब एथेनल, कार्बन एक है मतलब मेथेनल, ये तो पता ही है भाई। मेथेनल तो कैसे व्यक्त करोगे बताओ, सूत्र कैसे बनेगा इसका, सी, अब कार्बन तो पहले से ही रहता है इसमें, देखो कार्बन पहले से रहता है, ये तो जुड़ेगा भाई, ये क्रियात्मक समूह ये जुड़ेगा तभी एल्डिहाइड बनेगा, ये जुड़ेगा तभी कीटोन बनेगा। चलो भाई ये क्या है, ऐसा बना सकता हूं मैं, समझ में आया, एच सी एच ओ इसे ही बोला जाता है मेथेनल। क्लियर।
एथेनल, इसको क्या बोलोगे? C H three C H O, carbon number एक, कार्बन नंबर दो, दो कार्बन मतलब क्या? एथेनल, सॉरी एथेनल लिख दिया, एथेनल, समझ में आया? एथेनल एक के मात्रा में ये कई बुक राइटर जो है ए लिखा जाता है, कई लोग ए लिखा जाता है, है ना, थोड़ा देख देख के आपको यूज करना है बच्चों, जो सही रहे ना। हाँ, तो C H three C H O, H C H O. अब प्रोपेनल, प्रोपेनल को कैसे लिखोगे भाई? तीन कार्बन है, तीन कार्बन को क्या बोलते हैं? Propane, C H three C H O, और कितना कार्बन बच गया? अच्छा सी एच टू करो इसको, इसको सी एच टू करो, इधर से सी एच थ्री कर दो, देखो कितना हुआ कि नहीं। कार्बन एक दो तीन कार्बन हुआ यहाँ से, अरे ये भी सी एच टू होगा जी, तभी तो होगा बॉन्ड कंप्लीट, ये सी एच टू, ठीक, दो कार्बन इधर, डबल बॉन्ड से इसको जोड़ दो। बात समझ में आई बच्चों यहाँ तक? इसको सी एच थ्री आएगा शायद ये, क्योंकि ये जो है इसे इधर ऐसे सी एच एच इधर, मतलब अगर मैं बोलूँ ये इसके बात कर रहा था मैं, C H H H C H three हुआ, फिर ये कार्बन एच इसके लिए, फिर डबल बॉन्ड ओ, फिर सी, फिर ये एच और ये एच और ये हो गया एच, ठीक, क्लियर समझ में आया? देखो C H three C double bond O H C H three, ठीक, ये हुआ क्या आपका प्रोपेनल। उसी प्रकार ब्यूटेनल को भी आप इस प्रकार बना सकते हो, क्या रिएक्शन, ठीक है, रिएक्शन मतलब नामकरण कर सकते हो, केमिकल फार्मूला लिख सकते हो, ठीक है। रिएक्शन अभी नहीं करा रहा हूँ मैं, गलती से रिएक्शन बोल दिया आपको। रिएक्शन इसका जो नामकरण है वो आप इस बात ही कर सकते हो। ये जो है क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि इसको नामकरण जो है करते हैं उसको कैसे लिखते हैं करके, लेकिन एक नंबर से दो नंबर क्वेश्चन और कुछ नहीं आता, लेकिन फिर भी बताना जरूरी था। अब बात करते हैं कीटोन्स की ओर चलते हैं। चलो अब कीटोन्स में क्या होता है बच्चों, कीटोन्स की मैं बात करूं तो कीटोन्स में मुझे पता चलता है कि इसमें सी डबल बॉन्ड ओ जो है इस रूप में क्या रहता है, कोई भी आपके जो दिया गया केमिकल है उसका नाम जो है उस प्रकार रहता है। तो मुझे क्या पता चलता है कीटोन्स में आईयूपीएसी नाम देखा, प्रोपेनोन, ब्यूटेनोन, पेंटेनोन, हेक्सेनोन, ओन जुड़ता है इसमें, क्या जुड़ता है? ओन। अब इसको वन नहीं पढ़ते, इसको ओन पढ़ते हैं। अब इसका शुरुआत में बता दूं मजेदार चीज, एक कार्बन दो कार्बन से नहीं होता, इसके लिए चाहिए और चाहिए तीन कार्बन। कितना? तीन कार्बन। यहां से स्टार्ट होता है तीन कार्बन। ये क्यों चाहिए इसको मैं डीप बता चुका हूं भाई, मैं अभी इसमें डिस्कस नहीं करने वाला, क्योंकि भाई ये कार्बन एक है, कार्बन दो से ये तो खुद अकेले ही है ही पहले से, है ना, फिर भी बता ही देता हूं भाई। <laughs> अब कार्बन एक ही है पहले से, आपको क्या करना है, इसको यूज करना है, तो कुछ तो राइट साइड में होना चाहिए। सीओ बस को लेके आप कीटोन्स नहीं बना सकते, क्या करोगे भाई, प्रोपेनोन चाहिए तो मतलब प्रोपेनोन से शुरुआत होता है सी थ्री से, तो इधर भी सी रखोगे, इधर सी डबल बॉन्ड हो गया, इधर सी रहेगा, जोड़ दो, क्या होगा भाई ये C S three C S three, single bond single bond इधर, ये हो गया क्या प्रोपेनोन। समझ में आया। फिर ब्यूटेनोन कैसे करोगे, फिर सी डबल बॉन्ड ओ, इधर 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 कर दो सी एच टू, इधर कर दो सी एच थ्री, ठीक है, फिर इधर कर दो सी एच थ्री, एक दो तीन चार कार्बन। पेंटेनोन पांच कार्बन करना है, फिर बना लो carbon double bond C H two C H three इधर कर दो सर, ऐसे सी एच टू इधर, इधर सी एच थ्री कर दो, एक दो तीन चार पाँच। इसमें नंबर ऑफ कार्बन काउंट कर लो भाई, एक दो तीन चार पाँच, तभी पेंटेनोन हुआ है। पांच कार्बन पेंट, ये तो पता ही है ना भाई, एक कार्बन मतलब मेथ, दो कार्बन एथ, तीन कार्बन प्रोप, चार ब्यूट, पाँच पेंट, छः जो है हेक्स, सात जो है हेप्ट, आठ जो है ऑक्ट, और नौ जो है नोन, और दस जो है डिक। क्लियर, डिकिन है ना। आपको सीक्वेंस याद करोगे, मेथेन मेथेन एथेन प्रोपेनोन, ऐसा करके जो चलते सीक्वेंस उसको याद रखना ही है, जो कक्षा नौवीं में अच्छे से पढ़े गए हैं बच्चों, ठीक है। हाँ ये हुआ, समझ में आया। उसी प्रकार अगर और मैं फंक्शनल ग्रुप की बात करूं तो मैं बात कर सकता हूं क्या, कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में, जिसे कार्बनिक कार्बनिक अम्ल भी हो जाता है। अब उसमें क्या कर सकता हूँ, इसमें क्या होता है, इसमें ओइक एसिड जुड़ता है। क्या जुड़ता है पीछे में, ओइक एसिड। क्या, ओइक एसिड। इससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं एक नंबर में। मेथेन ओइक, एक कार्बन था, मेथेनोइक एसिड, मेथेनोइक अम्ल, S C double O H. इसका हाँ ये फार्मूला बताओ भाई, ये होता है इसका C double bond O O H होता है। उसमें क्या था, सी ओ एस था, सी एच ओ बस था, इसमें सी डबल बॉन्ड ओ था बस, लेकिन इसमें सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच भी रहेगा। क्लियर। फिर ethanoic acid C H three C O H, propanoic acid C two H five C O H, butanoic acid C three H seven C O H. इसको याद रखना, इसे एक नंबर क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। एथेनोइक एसिड को क्या बोला जाता है भाई, एसिटिक अम्ल बोला जाता है। क्या बोला जाता है, एसिटिक अम्ल बोला जाता है, एसिटिक अम्ल। इससे क्वेश्चन आ सकता है, थोड़ा बहुत हम बेसिक जानकारी दे रहे थे इस चैप्टर का। उसके बाद आपको क्या पढ़ना है भाई, इसके बाद आपको पढ़ना है बहुलक के बारे में। बहुलक क्या है, बहुत सा छोटे छोटे कण से मिलकर बना हुआ है, जो आपके आसपास प्लास्टिक रबर जितना भी दिख रहा है, प्लास्टिक की चीज़ें सब बहुलक है, एक एग्जाम्पल है। और ये कितने प्रकार के होते हैं भाई, इसको भी दो प्रकार से बांट दिया जा सकता है। क्या, कैसे कैसे प्रकार, एक होता है क्या हम बनाए हैं, एक जो है पहले से मिले हुआ है, मतलब क्या संश्लेषित बहुलक बोलते हैं जिसे, और एक को बोलते हैं नेचुरल प्राकृतिक बहुलक। तो हम देखते हैं इसको दो प्रकार क्या क्या है भाई, देख लो, प्राकृतिक बहुलक, संश्लेषित संश्लेषित बहुलक। मेरे को भी देखो दिक्कत हो रहा है, जिसे आर्टिफिशियल बोला जाता है, है ना, आर्टिफिशियल और नेचुरल। ये पॉलीमर होती है, बहुलक होती है, बहुलक को पॉलीमर बोला जाता है। ये छोटे छोटे कण से मिलकर बना होता है, छोटे छोटे कंपाउंड से छोटे छोटे क्या है, एकलक, एकलक को क्या बोलते हैं, मोनोमर बोलते हैं। छोटे छोटे मोनोमर से मिलकर बना होता है पॉलीमर बहुलक, ठीक है। इसका पूरा डिटेल्स जो है मैं धीरे धीरे जब क्वेश्चन कराऊंगा तो और अच्छे समझाऊंगा, ठीक है। अब ये कितने प्रकार के होते हैं, दो पता चल गया। अब ये दोनों प्रकार में प्राकृतिक और संश्लेषित, ये क्या होता होगा, कहाँ से मिलता होगा भाई? अब इल्लिया पता ही होगा, ऊन पता ही है, ऊन कहाँ, ऊन मिलता है सीप से, ये सब कहाँ से भी नेचुरल सोर्स है, जानवर से मिलता है, जानवर, जीव जंतु और इल्लिया है ना, जो पेड़ पौधे हैं, इस सबसे क्या मिल रहा है आपको, जो मिल रहा है पॉलीमर, जो बहुमूलक मिल रहा है उसको क्या बोलोगे, ये जो है नेचुरल पॉलीमर है, नेचुरल प्राकृतिक बहुलक है। फिर आपके जो प्लास्टिक दिखाई दे रहा है, प्लास्टिक जितना यूज करते हो घरेलू, ये सब चीज जो बना हुआ है, ये सब क्या है भाई, आर्टिफिशियल बहुलक है। ठीक है बच्चों, क्लियर हुआ? ये सब क्या है, बेसिक जानकारी थी। अब बात करते हैं एक नंबर के क्वेश्चन पे, कैसा पूछा गया है उस पे। चलो चलो चालू करें, सही विकल्प चुनकर लिखिए। चलो भाई, एथेनॉल का रासायनिक सूत्र है एथेनॉल। अच्छा हाँ, मैं अल्कोहल के बारे में थोड़ा चर्चा करना ही भूल गया। अल्कोहल क्या है भाई, ओ एच। उसमें बताया जरूर था ये सब होता है करके, लेकिन जो टफ था उसको बता दिया, जो सरल था उसको नहीं बता पाया। अब कर लो करके। अल्कोहल भी एक क्या है भाई, क्रियात्मक समूह है, ओ एच के रूप में लिखा जाता है। अब एथेनॉल, इसको क्या बोला जाता है, ऑल बोला जाता है। क्या ऑल? तो एथेन बोल रहा है, एथ मतलब कितना कार्बन रहता होगा बच्चों, दो कार्बन। चलो देखो दो कार्बन वाला कोई है क्या, ये है एक, एक कार्बन, एक कार्बन, ये दो कार्बन। बताओ भाई। अब देखो एथेनॉल, ऑल मतलब क्या, ओ एच आना चाहिए। सर इसमें ओ एच दिख रहा है क्या, ये तो एच ओ दिख रहा है, सी एच ओ दिख रहा है। और सी एच ओ वालों को क्या बोलते हैं भाई, सी एच ओ वालों को क्या बोलते हैं, एल्डिहाइड बोलते हैं, एल्डिहाइड बोलते हैं, मतलब इसका रोल खत्म। एच सी एच ओ ये भी इसका रोल खत्म सर, ये तो एल्कोहल नहीं है। C H three O H ये एल्कोहल सर, लेकिन कार्बन कितना है, एक दिख रहा है। C two H five O H ethanol तो यही हो सकता है सर, मतलब इसका आंसर क्या है भाई, 2022 में पूछा गया था ये। क्लियर। सन जो है ऐसा आगे पीछे होता रहता है, बाईस, बाईस, इक्कीस, बीस, ये सब पूरा रिपीटेड क्वेश्चन है, ये सब आता रहता है ना। तो देखो पैकिंग गैस्केट किससे बनता है, छत्तीसगढ़ 2022 में पूछा गया था। कम घनत्व वाला पॉलीथीन है, उच्च घनत्व वाला पॉलीथीन है, टेफ्लॉन है, या फिर पॉलीविनाइल क्लोराइड है। पॉलीविनाइल क्लोराइड को पीवीसी बोला जाता है। अब पैकिंग गैस्केट जो है उसका यूज किसमें किया जाता है, है ना, वो देखो हम क्या बोल रहे थे, हम जो है सीक्वेंस जब बढ़ेंगे, जब थोड़ा और उच्च स्तर का जो क्वेश्चन करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये सर ये टेफ्लॉन, ये कम घनत्व वाला पॉलीथीन, उच्च घनत्व पॉलीथीन, ये क्या है। तो अभी मैं बता दूं आपको, और ये भी जान लो कि जो टेफ्लॉन होता है, ये इसका आंसर है। टेफ्लॉन के यूज जो है घर में जो यूज होती है, क्या क्या एक क्या बोलते हैं मम्मी लोग जिसमें रोटी बनाते हैं जी, आ, भूल रहा हूँ उसको, तवा, हाँ जो तवा है उसको भी लगाया जाता है और उसमें लगाया जाता है टेफ्लॉन को, और अच्छे से उसका ज़बरदस्त तरीके से स्वादिष्ट भोजन बनाने के लिए उसका यूज़ किया जाता है। इसका और चर्चा करूंगा, लेकिन क्वेश्चन याद रखिएगा ना, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं। मेथेनॉल का रासायनिक सूत्र है, कभी एथेनॉल पूछ रहा है सर, कभी मेथेनॉल पूछ रहा है। बताओ भाई मेथेनॉल, मेथेनॉल का तो सर पक्का यही होगा, क्यों, एक कार्बन है, देख लो ऑप्शन में।
बताओ कौन होगा? दो कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन। ये देखो क्या आएगा भाई, एक कार्बन है सर। हलवा क्वेश्चन, आंसर क्या आएगा? C S three O H. आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये चीज समझ में आ रहा है क्वेश्चन कैसे इतना इजी आ रहा है, और क्वेश्चन सिर्फ दो ही तीन टॉपिक है इसमें जो आने वाला है, रासायनिक सूत्र है और बहुलक है। बहुलक ये किसका बहुलक है, बहुलक में ये जो है किसके एकलक से मिलकर बना रहता है, बस यही क्वेश्चन आता है बच्चों, ठीक है। देखो टेफ्लॉन बहुलक है, देखो टेफ्लॉन एक बहुलक है जो बोल रहा था मैं, लेकिन वो किससे मिलकर बना रहता है? ये विनाइल क्लोराइड से बनता है क्या, कि एथिलीन का, कि एसिटिलीन का? एथिलीन से तो ये बनता है, पॉलीथिलीन बनता है, तो वो पक्का ही आंसर नहीं है। विनाइल क्लोराइड से पानी विनाइल क्लोराइड बनता है, तो ये भी आंसर नहीं है। एसिटिलीन से बनता है, अब देखो ऑप्शन देखो कहाँ गया जी, हाँ ये जो ऑप्शन है एसिटिलीन और एक बच रहा है टेट्राफ्लोरोएथिलीन, तो मैं बता दूं एसिटिलीन से भी नहीं बनता, ये बनता है टेट्राफ्लोरोएथिलीन का, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टेफ्लॉन जो है टेट्राफ्लोरोएथिलीन का बहुलक। क्लियर समझ में आया? इससे क्वेश्चन जो है इतना इजी आता है, यही क्वेश्चन रिपीट होता है, यही क्वेश्चन और एडवांस में पूछा जा सकता है। 2020 में पूछा गया था, 2019 में भी इससे क्वेश्चन आया था। और कुछ जो है, है ना, वो क्या होता है, जो नेक्स्ट चैप्टर है आपका उससे क्वेश्चन पूछ देता है। अब 21, 22, 20 ये सब में तो ये पूछ दिया, ठीक है सर। 18 17 में क्या पूछा गया, वो नेक्स्ट चैप्टर में रहा होगा सर। या फिर कुछ क्वेश्चन ऐसा है जो एमसीक्यू में जो सही विकल्प नहीं पूछा है वो पूछ दिया किसमें भाई, रिक्त स्थानों की पूर्ति में। जैसे कि 18 और 17 में क्या क्या दिया गया था देख लेते हैं। अब क्या दिया है सर, पैकिंग गास्केट किस पदार्थ से बना होता है, टेफ्लॉन से बना रहता है, अब बीच पढ़े हैं, ठीक है, अब बीच बताया आपको। और एथेनॉइक अम्ल का औद्योगिक उत्पादन उत्पादन किससे किया जाता है भाई, जो आपके एथेनॉइक अम्ल है उसका औद्योगिक उत्पादन किसके विधि से किया जाता है, शीघ्र सिरका विधि से, जो कि 4 नंबर का क्वेश्चन मस्ट है, है ना, आता ही है, शीघ्र सिरका विधि से। क्लियर हुआ। अब एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या होगा, एसिटिक अम्ल का, एसिटिक अम्ल मैं अभी कुछ देर पहले ही बताया था, एसिटिक अम्ल किसे बोलते हैं भाई, जिसका कार्बन 2 है, कार्बन 2 मतलब क्या, एथेनोइक अम्ल। क्या भाई, जो एथेनोइक अम्ल है, बार बार बोला गया था मैं एथेनोइक अम्ल कई बार जिक्र किया हूं। देखो कहाँ गया कार्बन, कहाँ गया ये, हम्म, ये एथेनोइक अम्ल, एथेनोइक अम्ल को ही एसिटिक अम्ल कहा जाता है। क्लियर समझ में आया? ये जो है बहुत क्वेश्चन आता है भाई, इसी से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, है ना। चलो यहाँ तक हुआ क्लियर, क्लियर समझ में आया बच्चों यहाँ तक? ये जो है पूरा ऑप्शन जो है आपका क्लियर ये कर दिया कि क्वेश्चन जो है मेथनॉल, मेथनॉल और एल्कोहल, इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और जो है बहुत ही इजी पूछा जाता है। चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट की ओर। अब नेक्स्ट क्या है, सही विकल्प तो बना ही दिए थे। अब हम चलते हैं किधर, हम चलते हैं उचित संबंध जोड़िए में, जो कि आंसर हम कर रहे थे भाई। क्या था आंसर, एसिटिक अम्ल का आंसर क्या हो गया आपका, एथेनोइक अम्ल। अब चलते हैं नेक्स्ट, क्या उचित संबंध में ये 2019 में पूछा गया था, बहुत सारा क्वेश्चन, और बहुत सारा क्वेश्चन जो है रिपीट भी हुआ था, अठारह सत्रह में भी आया था। चलो चलते हैं और वो कैसा होता है उस पर देखते हैं। अब देखो भाई क्या बोलता है, संश्लेषित बहुलक है क्या, बताओ भाई संश्लेषित बहुलक क्या है? संश्लेषित मतलब क्या, जो लोग बनाए हुए हैं वो कौन सा बहुलक, देखो ऑप्शन टेफ्लॉन। क्यों? टेफ्लॉन जो है बनता है वो नेचुरल नहीं रहता, वो संश्लेषित रहता है। थोड़ी देर में आ जाऊंगा और आपको पता भी होगा, अगर नहीं पता तो भी जान जाइए। और प्राकृतिक बहुलक कौन होगा भाई? रेशम, जैसे कि बात किया था, ऊन, रेशम, ये सब क्या है, प्राकृतिक बहुलक। और पादप से प्राप्त बहुलक को क्या बोला जाता है, बताओ भाई, इसका ऑप्शन ढूंढ लो। ये ये बोला जाता है या तो फिर बोल दूंगा इसका ऑप्शन में दे दिया क्या, प्राकृतिक बहुलक, तो क्या आएगा आंसर, प्राकृतिक बहुलक। ऑप्शन में सेल्यूलोज दिया मतलब पक्का ये सेल्यूलोज जो बनता है वो प्राकृतिक बहुलक है। अब ऐसे बहुलक जो मनुष्य द्वारा बनाया जाता है उसे क्या कहलाता है भाई, संश्लेषित बहुलक कहा जाता है। शुद्ध एथेनॉइक अम्ल को क्या बोला जाता है, एसिटिक अम्ल कहा जाता है। शुद्ध अल्कोहल जिसमें जल नहीं होता क्या कहलाता है भाई, परिशुद्ध अल्कोहल। जिसमें जल नहीं होता उसे बोलते हैं परिशुद्ध अल्कोहल। ठीक, समझ में आया? तो इस प्रकार हम क्या कर लिए भाई, एक नंबर के जितना भी क्वेश्चन आने वाले थे उस पर डिस्कशन कर लिया और काफी हद तक ये समझ गए कि बेसिक जानकारी किस तरह से क्वेश्चन आने वाले इससे जान गए। अब मिलते हैं हम दो नंबर के जो क्वेश्चन है उस पर बच्चों, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं भाई। अब मैं बता दूं हमारा जो है एग्जाम सीरीज चल रहा है बच्चों, एग्जाम सीरीज चल रहा है मिशन 2023, जिसमें हम सब लगे हुए हैं। तो बिल्कुल आप आइए हमारे चैनल में और पूरे वीडियो को एंजॉय कीजिए और जितने भी फैकल्टी है वो आपके एग्जाम मिशन में लगे हुए हैं उन सब का बिल्कुल मोटिवेशन के लिए अपने दोस्तों को भी बिल्कुल बताइए। और आप एक महीने में बहुत अच्छे तरीके से अपनी तैयारी कंटिन्यू करते रहिए, स्मार्ट वर्क करते रहिए और बिल्कुल आपको बिल्कुल सफलता मिलेगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।